वेलकम स्टुएंट्स मेरिंग इंस्टुमेंट्स को हमने स्टार्ट किया था और मीटरूड और वर्नियर के लिए पर को हम पढ़ चुके थे आज हम बात करेंगे मेरिंग साइलेंडर के बारे में स्ट्टुरnds मैयरनिंग साइ्लंड से ऐसा इंस्टुमेंट होता है कि जिसके जरीय हम वालियूम ओफ लिक्विट्स और वाल्यूम ओफ एरर रिगुलर शेप आबजिक्त को wireless को भी हम coronavirus कोiod calculate के जीक्व्यूम ओफ लिक्विट्ट को कैसा मैयर करता है volume of irregular shape object को कैसे find करना है irregular shape object होते क्या है और क्यों उनका volume जो हम measuring cylinder की तुमी मियर करते हैं इन questions के बारे में बात करेंगे हम इसी वीडियो में तो सबसे पहले हम बात करते हैं measuring cylinder के बारे में measuring cylinder जो होता है transparent glass और plastic से बना होता है यहाँ पिर transparent word का मतलब यह है reading किस तरह से ले सकते है तो measuring cylinder जो होते है वो transparent glass और plastic के बने होते है इसका जो skill होता है measuring cylinder का वो millimeter or cubic centimeter में होता है जैसे आप इस picture में देख सकते है यह जो skill है यह है millilatres में और यह skill जो है यह एक vertical skill है इसी vertical direction में इसकी markings बनी हुई है यह एक horizontal scale नहीं है तो measuring cylinder का जो skill होता है वो vertical scale होता है और या तो यह milliliter में होता है और या cubic centimeter में होता है जो sizes होते है measuring cylinder के वो different sizes होते है यह जो measuring cylinder है यह 250 ml तक measure कर सकता है वो सकता हो दूसरे measuring cylinder 500 ml तक find कर सके 1000 ml की भी आप लोग को measuring cylinder मिल सकते है 10 ml की भी मिल सकते हैं तो different sizes होते हैं मैयरिंग साइलेंडर के तो हम अपने पहले सवाल के बारे में बात करते हैं कि किस तरह से हम किसी एक liquid की volume को find कर सकते हैं मैयरिंग साइलेंडर को यूज़ करके तो liquid की volume को find करना माइयरिंग साइलेंडर की चुरूप बहुत हीजी है सरसे पहला स्केप आप लोगों ने क्या करना है कि माइयरिंग साइलेंडर में उस लिक्विड का आप लोगों ने डालना है जिस भी लिक्विड की आप लोगों ने वाल्यून फाइंड करनी हो इसमें वो 8 ml बन रहा है, तो लिक्विड का आप लोगों ने इंजर्ट करना है, मैं एक सालेंडर के अंदर, और जिस मार्क तक लिक्विड चड़ जाए, वो मार्क की आप लोगा क्या होगा, वाल्यूम होगा लिक्विड का, अभी हम बात करते हैं, उनके वाल्यूम को फाइंड करने से पहले हम बात लेंगे इर्रीगुलर शेफ आपजिक्विड के बारे में, तो दोस सबस्टांसिस विच डू नाट हैव अफिक्स की गियोमेट्रिकल शेफ आर्कार्ट इर्रीगुलर शेफ आपजिक्स, तो जिनका कोई खाफ जूमेट्री अगर आप लोग पिक्चर में कोई रिगुलर शेफ नहीं होता है तो यह होते है अगर आप लोग पेक्षर में देख लेंगे तो यह है एक इर्रीगुलर शेफ आपजिक्स कोई बीस टों है इसका कोई फास शेफ नहीं, ना To peculiar है ना ये कोई rectangle है, ना कोई square है, ना कोई square है, तो इस तरह के objects को हम बहुते हैं, irregular shape objects, अभी सवाल ये हुटता है, कि irregular shape objects के volume को हम measuring cylinder की क्यों मेज़ ही क्यों करते है, volume का formula हम क्यों use नहीं करते, तो अगर कोई regular shape object हो, जैसे ये cube हो गया, इसका हम volume असाइन से find कर सकते है, length times, width times, height वाले formula को use करके, इननी length जितनी है, width जितनी है, और height इसकी जितनी हो, किनों को multiply करके, हमें volume असानी से में जाता है, ये जो case है, irregular shape objects का, इनमें जो length होता है, width होता है, ये चीज़ी defined नहीं होती, जैसे अगर मैं इस dimension को, इस direction को width मान लो, तो यहाँ पे इसकी width इतनी बनती है यहाँ पे इतनी बनती है, यहाँ पे जो width बनती है, वो इतनी बनती है, तो ये जो width और length है, ये irregular shape objects में defined नहीं होते properly, तो इसलिए इनका जो volume होता है, वो हम इस formula से directly find नहीं कर सकते, और इनके volumes को find करने के लिए हम measuring cylinder का use करते है, तो जब भी आप irregular shape objects का volume find करेंगे, सबसे प उसको डालना है, और उस liquid का volume जो है, आप लोगों ने note कर लेना है, कोई भी value हो सकती है, शायद आजाए, 50 ml आजाए, 70 ml आजाए, 100 ml आजाए, जो भी value आजाए, उसको आप लोगों ने note कर लेना, अभी in general terms में उस volume को V1 बॉल्ड आओ, यहनी जो liquid आप लोगों ने डालना, मेरिंग साइलेंडर के अंदर, जब आप उसको मेरिंग साइलेंडर के अंदर डालेंगे, तो वह water का volume है, वह rise कर जाएगा, यहनी इस volume की value बढ़ गएगी, आप लोगों ने यह final volume भी note कर लेना है, in general terms में ने इस volume को बोला V2, फिर आप लोगों ने क्या करना है, कि change in volume को निकाल सकते है, V2 माइनस V1, यही final volume से initial volume को सब्ट्रेक करके, हम change in volume को निकाल सकते है, तो यह जो change in volume है, यही होगा हमारा regular shape object का volume, अब इसको हमें एक example कित्री समझ लेते है, कि हमने एक measuring cylinder को उठाया, और उसमें हमने किसी भी liquid को डाला, और उसका volume आया 20 ml, फिर हमने regular shape object को डाला, तो जाहिरी बाते volume rise करेगा, और volume rise हो के 27 ml बना, हमने 27 से 20 को सब्ट्रेक करके change in volume फायंड किया, जो कि इस case में आ रहा है, 7 ml, तो यह जो 7 ml है, यह है volume of irregular shape object, और 1 ml जो है, वो 1 cm2 बराबर होता है, तो हम लेख सकते हैं, 7 ml, और 7 cm2 जो है, वो irregular shape object का volume हो गया, इस case में जितना जो है आप लोगों के liquid का volume rise करेगा, वही rise होगा आप लोगों के regular shape object का volume, यह जो सवाल है, यह आप लोगों से exam में फूचा जा सकता है, कि why 20 degree centigrade is written on measuring cylinder, कि measuring cylinder के उपर यह 20 degree centigrade क्यों लिखा गया होता है, तो अगर आप लोगों गोर कर ले, यहाँ पे लिखा गया है, 20 degree centigrade. तो measuring cylinder जो है, यह glass और plastic से बना होता है, योगों किसी material से बना होता है, और हमें पता है, जो materials होते है, वो heat के साथ, यह temperature के साथ contract करते हैं, और expand करते हैं, यह गर हम temperature बढ़ा है, तो expand करेंगे, और temperature हम कम करें तो और contract कर जाएंगे, अगर नहीं पढ़ा है, तो इसके बाद जो आटवा चेप्टर आएगा आप लोग के पोर्स का उसमें हम पढ़ेंगे इन कंट्रेक्शंग और एक्सपेंशन के बारे में सपोस्कोर अगर हम वाल्यून को फाइंड कर रहे हैं 50 डिग्री सेंटीग्रेट के उपर तो क्या होगा यह जो मईयरिंग साइलेंडर है यह एक्सपेंड कर जाएगा मैं अभी इसको एक्जज़रेट्ड व्यू में बना रहा हूँ यानि इसको बहुत ज़्यादा बड़ा करके बना रहा हूँ इतना ज्यादा यह एक्सपेंड नहीं होगा पर हो सकता है कि यह कुछ इस तरह से बन के साथ अगर हम किसी high temperature पे रीडिंग्स ले रहे हैं तो suppose को अगर हम इसी measuring cylinder के उपर 20 degree centigrade पे वाटर को डाला हुआ तक उसका volume बनेगा यह यहां तक अभी चुकि एक्स्पेंड कर गया है तो वाल्यूम तोड़ा डिक्रीज हो जाएगा और हो सकता है कि यह मार्क यहां पर आ जाए तो यह जो मैयरिंग साइलेंडर होते हैं यह 20 degree centigrade के लिए बने हो तो हमें को यूज करेंगे तो हमें करेक्शन की कोई ज़रुवत ही नहीं है यह जो वेल्यू आई की डायरिक वह होगी हमारी मैयर्मेंट की वेल्यूस तो सब्सक्राइग वाटर के वाल्यूम को फाइंड कर रहे थे हमारे साइल में या दूसरी जगों में तंप्रेचर को मेंटेंड नहीं कर सकते तंप्रेचर बढ़ सकता है कम हो सकता है तो इसका जवाब यह है कि जो मैरिंग साइलेंडर बनाते हैं उनके अपने चार्ट होते हैं जो कि आपको ये शो करते कि गर आप किसी 20 degree centigrade से ज्यादा या कम तंप सब्सक्राइब करेंगे तो हम उसमें 2 ml एड कर देंगे और हमारी वेल्यू बन जाएगी 52 ml तो 20 degree centigrade पर हम यूज करेंगे तो हमें कोई करेक्शन की ज़रूरत नहीं है लेकिन अगर हाईयल या उससे लोट अप्रेचर को यूज करना पड़ेगा अगर चार्ट को यूज करन वरना ये जो मैयर्यंग साइलेंडर है ये हमें रौंग विल्यू लेते हैं तो आप लोगों ने था लिइसलिकुलों फ्रेंड के ऊपर स्पिस्स के उन्पर नुपर रैखना है कि मैनिस्क्स के डवलंपर के चांसuerdo मेंड में चूल डाला तो इसको हम बॉलते हैं मेनिसको्ष और में क्या करते कि जो मार्किंग होती करना दूमल चींड में यह सील॑ आध यह यह है actual value तो इस case में जो actual value है वो होगा lower meniscus इस mark के साथ को inside कर रहा है यह 20 ml होगा और 19.8 नहीं होगा यह जो अपर mark को inside कर रहा है यह नहीं होगा क्योंकि meniscus के case में हमने lower meniscus को read करना होता है तो यह depend करता है अगर इस तरह का meniscus हो यह नहीं concave up meniscus हो तो फिर हमने lower mark को जो है वो read करना होगा लेकिन अगर यह meniscus जो है concave down meniscus हो तो फिर हमने क्या करना होगा कि अपर meniscus को read करना होगा इस पार्ट को हमने read करना होगा तो आप लोगोंने देखना है किया concave down meniscus बनना है या केवार देहां के केस्ट नुर्य कुर सार्हें, केुधा इसे में आप नाम। इसी में के तॉपिक में आप लोगे एग्षैब के इनलेंट कर बारे में पूछा जा सकते हैं तो मैंने एक सवाल उठाया हुआ है और रोहे के a cube is one side of 10 cm, find its volume in cubic meter and cubic centimeter, तो हमें पता है कि जो volume का फर्मूला होता है, length times width times height, और क्यों भी जो होता है, उसकी प्रॉपर्टी होती है, कि उसके सारे जो dimension होती है, वापस में बराबर होती है, यनि सारे sides की जो length होती है, वापस में बराबर होती है, तो हमने width और height को जो है, वो भी length से replace कर लिया, तो यह बन गया length times length times length, यनि volume बन गया cube के case में हो गया length cube, अभी हमें एक side की dimension दी गई है, वो 10 है, तो 10 को जब हमने यहाँ पे cube कर लिया, तो यह बना 10 cube into cubic centimeter और यह बन गया 1000 cubic centimeter, यनि जो volume बन गया cubic centimeters में, वो आया 1000 cubic centimeter, जो 1 meter होता है, वो 100 centimeter के बराबर होता है, तो 1 meter हो जाएगा 10 to the power 2 centimeter, अगर हम both sides को cube कर ले, तो 1 meter cube बन जाएगा 10 to the power 6 cubic centimeters, हमें चाहिए 1 cubic centimeter के value, तो हम 10 to the power 6 को both sides से divide कर लेंगे, और यह यहाँ से जब ऊपर चला जाएगा, तो 1 cubic centimeter बन जाएगा 10 power minus 6 cubic meters, अभी हमने अपने previous value को उटाया है, जो 1000 cubic centimeter है, यह 10 power 3 cubic centimeter, और 1 cubic centimeter की जगा हमने अपनी यह value पूट कर ली, 10 power minus 6 cubic meters, तो जो volume बन गया, cube का cubic meters में, वो बना 10 power minus 3 cubic meters, इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं, unit conversion कर सकते हैं, यह बात आप लोगों ने खास तरपर note करनी है, कि जो 1 cubic centimeter होता है, वो 1 ml के बराबर होता है, जैसे इस case में 1000 cubic centimeter है, आवा value, तो यह 1000 ml के डी बराबर है,